दोस्तों, आज हम आलू और पोहे के कॉम्बिनेशन से एक हेल्थी नाश्ता बनाएँगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए इस मज़ेदार नाश्ते को हम बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक कप पोहा लिया है और पोहे को मैंने बाउल के अंदर डाल दिया है। जो हम रेगुलर नाश्ते में पोहा यूज़ करते हैं ना, बस वही पोहा लिया है। पानी डालकर हमें पोहे को दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लेना है। और ये देखिए मैंने पोहे को धो लिया और इसका पानी मैंने निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर पानी डाल देंगे और भिगो के हम इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे। इससे क्या होगा ना, पोहा हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। 10 मिनट हो चुके हैं। पोहे का पानी हमें निकाल लेना है। मैंने छन्नी से पोहे को छान लिया है। पोहे का जो पानी है ना, वो निकल आएगा और चम्मच की हेल्प से हम इस तरह से पोहे को दबा देंगे, जिससे क्या होगा ना कि एक्स्ट्रा का जो पानी है ना, वो निकल आएगा। पानी मैंने पूरा निकाल लिया है। इसे मैं बाउल के अंदर पोहे को डाल दूँगी। पोहे को मैशर की हेल्प से इस तरह से मैश कर लेंगे अच्छे से। और ये देखिए मैंने पोहे को मैश कर लिया है। इसके अंदर मैं दो उबले हुए आलू डाल दूँगी और आलूओं को भी हमें मैश कर लेना है। पोहे और आलू अच्छी तरह से मैश हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, दोनों को अच्छी तरह से मिला देंगे। चाहे तो आप आलू को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और ये देखिए मैंने दोनों को मिला लिया है। और अब हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच, अमचूर पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। अमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच और कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अदरक का पेस्ट डाल देंगे आधा चम्मच और सभी को अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, एक बार ये नाश्ता ज़रूर आप बना के देखना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और इसमें मैं डाल दूँगी गेहूँ का आटा। मैंने एक कप डाला है। देखिए, मैंने थोड़ा सा गेहूँ का आटा डाला है और अभी हम सभी को अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा आटा मैंने बचा लिया है। अब ये आटा जो बचा वाला है ना, इसे भी मैं पूरा डाल दूँगी और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसमें मैंने डाला है नमक। नमक मैंने आधा चम्मच डाला है और डाल देंगे हम एक चम्मच तेल। तेल से क्या होगा ना, पराठे जो हमारे ना बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और सभी को मिला लेंगे। अब हमें इसका एक सॉफ्ट आटा लगा लेना है। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और पानी डालकर हम इसका सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही पानी डालना है और बस इस तरह से हमें आटा गूँथ लेना है। आपने देखा ना, मैंने इसमें ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं किया है, बिल्कुल थोड़े से ही मसाले डाले हैं मैंने। और आटे के ऊपर थोड़ा सा तेल डालकर हम इसे चिकना कर लेंगे।
और ये देखिए मैंने आटा अच्छी तरह से चिकना कर लिया है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोई बना लेंगे। इन पराठों को आप तेल में भी पूड़ी के जैसे तल सकते हैं या तो फिर सिंपल जैसे हम पराठे बनाते हैं ना, वैसे भी पराठे बना सकते हैं। और ये देखिए मैंने सभी बॉल्स तैयार कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, आटा लगाकर हम इसे बेल लेंगे। रोटी हमें ज़्यादा बड़ी भी नहीं बनाना है, ना ही ज़्यादा छोटी, थोड़ी सी मोटी ही रखना है हमें। और बस इस तरह से हम बेल लेंगे। मैंने एक कटोरी ले ली है और कटोरी से मैं इस तरह से राउंड शेप दे दूँगी। और ये जो बचा हुआ आटा है ना, इसे भी मैं रोल कर लूँगी और इसे हम यूज़ कर लेंगे बाद में। और ये देखिए, इस तरह से हमारी पूड़ी होना चाहिए, रोटी से छोटी और पूड़ी से बड़ी, और थिकनेस हमें इतनी ही चाहिए। और ये देखिए, पराठों को मैंने अच्छी तरह से इस तरह से बेल के रख लिया है। अब हम तवे पर डालकर इसे सेक लेंगे। थोड़ा सा तेल डाल देंगे, तेल की जगह आप घी या तो फिर बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और बस इस तरह से दबाते हुए ऊपर से भी हम तेल लगा देंगे। और इन पराठों को दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से हमें कुरकुरा सेक लेना है। और ये देखिए हमारा आलू poha paratha बन के तैयार हो गया है। इस नाश्ते को आप दही के साथ में, हरी चटनी के साथ में एंजॉय करें। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ में।